हेलो बच्चों, तो आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल Mission2 पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चों आज हम क्लास नाइन्थ का विज्ञान का model paper, weekly test model paper set 4 को करने जा रहे हैं और ये जो मॉडल पेपर आपके टेस्ट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखना और अपने सभी साथियों को शेयर ज़रूर कर देना। मेरे प्यारे बच्चों, इससे पहले हमने विज्ञान का 3 और मॉडल पेपर चैनल पर करा दिए हैं, यदि आप उसे नहीं देखे हैं तो इस वीडियो को देख लेने के बाद आप तीनों सेट को ज़रूर से ज़रूर देख लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस मॉडल पेपर में जो भी प्रश्न दिए गए सभी का सभी इंपॉर्टेंट है। देखिए जो सबसे पहला क्वेश्चन है, क्या लिखा हुआ है, घनत्व का एसआई मात्रक क्या है। ठीक है, तो घनत्व का जो एसआई मात्रक है ना बच्चों, वो है आपका केजी पर मीटर क्यूब, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। भार का मान सभी जगह होता है। ठीक है, तो आपको बता दिए थे हम, भार का जो मान होता है ना वो सभी जगहों पर अलग अलग होता है, असमान होता है। जैसे कि पृथ्वी के ध्रुव पर, पृथ्वी के ध्रुव पर सबसे मान जो होता है भार का वो अधिकतम होता है, लेकिन पृथ्वी के केंद्र पर शून्य होता है। ठीक है, ये आपको पता है, इसलिए भार का मान जो होता है सभी जगह क्या होता है, असमान, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। तीसरा नंबर क्वेश्चन देखो, पृथ्वी के केंद्र पर 20 केजी बालक का भार होगा। ठीक है, तो कितना होगा बच्चों? ठीक है, तो पृथ्वी के केंद्र पर, अभी हमने बोला कि पृथ्वी के केंद्र पर भार शून्य हो जाता है, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखो, जीवों को कितने, किसने पांच जगत में वर्गीकृत किया? ठीक है, तो पांच जगत में जो वर्गीकृत किया जीवों को वो बच्चों आर व्हिटेकर, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। ठीक है, तो आप याद रखेंगे कि आर व्हिटेकर जो थे, ठीक है, ये जीवों को कितने भाग में बांटे, तो पांच भागों में बांटे, याद रखना। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दाब का एसआई मात्रक क्या है? ठीक है, दाब का एसआई मात्रक क्या है बच्चों, तो पास्कल है। ठीक है, तो सवाल ऐसे भी हो सकता है, दाब का एसआई मात्रक पास्कल है तो पास्कल कितने के बराबर है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों आप लोग का newton metre, newton per metre square. ठीक है, ठीक है, दाब का एसआई मात्रक जब पास्कल है तो पास्कल, एक पास्कल के बराबर कितना है, तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, यानी कि ये इसका सही हो जाएगा, आप इसको भी याद रख लेना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। भार का एसआई मात्रक क्या है? ठीक है, तो भार का एसआई मात्रक क्या है, न्यूटन, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। प्रकाश संश्लेषण करने वाले एक कोशिक यूकैरियोटिक जीव को आप किस जगत में रखेंगे? काफी इंपॉर्टेंट सवाल है। प्रकाश संश्लेषण करने के लिए एक कोशिकीय यूकैरियोटिक जीव को आप किस जगत में रखेंगे बच्चों, तो ये आप रखेंगे प्रोटिस्टा में। किस में रखेंगे? प्रोटिस्टा में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, काफी इंपॉर्टेंट है, आप याद रखना। ठीक है, एक नंबर का भी सवाल इस तरीके से बन सकते हैं। आगे देखते हैं हम लोग, मेंढक के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? ठीक है, तो मेंढक के हृदय में कितना कक्ष होता है बच्चों? ठीक है, तो ये होता है 3 कक्ष। ठीक है, आपको कमेंट करके बताना है कि मानव, मानव के हृदय कितना कक्ष होता है। ठीक है, ये आपको कमेंट करके बताना है। बुकलांग पाया जाता है, ठीक है, तो बुकलांग किसमें पाया जाता है, तो बिच्छू में, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा।
आगे देखो, किसी वस्तु का चंद्रमा पर भार पृथ्वी पर भार का कितना गुना होता है? ठीक है, तो आप लोग को पता भी है कितना गुना, वन बाय सिक्स गुना। ठीक है, बहुत बार आपको ये सवाल बता चुके हैं। ठीक है, पृथ्वी पे जितना भार होगा ना उतना चंद्रमा का वन बाय सिक्स गुना चंद्रमा पर होगा। ठीक है, पृथ्वी का जितना भार होगा वो चंद्रमा पर कितना भार होगा, वन बाय सिक्स गुना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। ये था बच्चों आप लोग का दस क्वेश्चन। ठीक है, और अब हम लोग कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चन को भी देख लेते हैं। ठीक है, इस बार आप लोग का, इस बार से हमने पहले बता दिया था कि इस बार से आप लोग को सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों तरीके का सवाल पूछा जाएगा। ठीक है, तो चलिए कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चन को भी हम लोग देख लेते हैं। गुरुत्वाकर्षण क्या है, इसके सार्वत्रिक नियम क्या है। ठीक है, तो गुरुत्वाकर्षण क्या है बच्चों, ठीक है, तो यहाँ हमने लिख दिया है, पृथ्वी पर स्थित सभी वस्तुएं एक दूसरे को आकर्षित करती है, खींचती है। वस्तु के मध्य लगने वाले इस आकर्षण बल को गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। ठीक है, मतलब कि पृथ्वी पे जितने भी वस्तुएं हैं, ठीक है, वो एक दूसरे को क्या करती है, आकर्षित करती है, और यही जो आकर्षित, इसके जो बीच में जो बल लग रहा है ना, आकर्षण बल, इसी को गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। इसके सार्वत्रिक नियम क्या है बच्चों, ठीक है, तो वो भी आपको नीचे हम लिख दिए हैं। क्या लिखा हुआ है, न्यूटन, एक और लाइन है, न्यूटन नामक वैज्ञानिक ने सबसे पहले सोलह सौ छियासी में गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में बताया। मतलब कि गुरुत्वाकर्षण का खोज किसने किया था, तो न्यूटन किया था, तो ये भी आप याद रखेंगे। आगे देखो, न्यूटन, न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण का नियम, ठीक है, जो अपने क्वेश्चन पूछा कि सार्वत्रिक नियम क्या है, तो आप लिखेगा न्यूटन ने बताया कि गुरुत्वाकर्षण बल का मान वस्तुओं के द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होती है। ठीक है, इतना लिख लोगे तो आपका अच्छा मार्क्स मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, दूसरा नंबर, एक वस्तु का द्रव्यमान दस केजी है, चंद्रमा पर कितना भार कितना होगा। ठीक है, बहुत ही अच्छा सवाल है, लॉलीपॉप सवाल है। तो वस्तु का द्रव्यमान कितना दिया हुआ है, दस केजी। ठीक है, मतलब कि m दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, दस केजी। आपको क्या निकालना है बच्चों, तो आपको निकालना है चंद्रमा पर भार। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे ना, पृथ्वी पर वस्तु का भार निकाल लेंगे। ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे हम पृथ्वी पर वस्तु का भार, ठीक है, वस्तु का भार। ठीक है, जब आप पृथ्वी पर वस्तु का भार निकाल लेंगे तो उसके बाद चंद्रमा पे निकालना बहुत ही आसान है। ठीक है, तो पृथ्वी पे निकालते हैं, तो पृथ्वी पर भार कैसे निकालेंगे, W बराबर क्या होता है, m गुना जी। ठीक है, तो W है ना निकालना हम लोग को, वेट निकालना है, तो मास कितना दिया हुआ है दस, तो दस लिख देंगे, और G का वैल्यू कितना होता है आपको पहले बताते हैं नाइन पॉइंट एट। ठीक है, जब गुना करेंगे कितना आएगा नाइन्टी एट न्यूटन। तो ये हो गया आपका, अगर 10 केजी के द्रव्यमान का कोई वस्तु है तो वो पृथ्वी पर उसका भार कितना होगा, दस नाइन्टी एट न्यूटन। ठीक है, है ना, तो इतना भी आप अच्छे से याद रखना। सवाल ऐसे भी हो सकता है कि वस्तु का द्रव्यमान 10 केजी है तो पृथ्वी पे भार कितना होगा, तो इतना लिख दोगे तो हो जाएगा। अब क्या है, चंद्रमा पर इसका भार कितना होगा, ठीक है, तो लिखेंगे हम चंद्रमा, चंद्रमा पर भार, ठीक है, वस्तु का भार या फिर भार डायरेक्ट लिखो, ठीक है। तो चंद्रमा पर कितना हो जाएगा, 98 का वन बाय सिक्स गुना। आपको बताएं कि पृथ्वी पे जितना भार होगा उसका वन बाय सिक्स गुना कहाँ होगा, चंद्रमा पर होगा। चलो काटते हैं, छः का छः हो जाएगा, कितना हो गया तीन अड़तीस, छः छक छत्तीस, फिर दो बचा तीन, छः छक छत्तीस, दो बचा छः तीन अठारह, यानी कि सोलह पॉइंट तीन न्यूटन, ठीक है, सोलह पॉइंट तीन न्यूटन, ठीक है। तो इसको आप स्क्रीनशॉट ले लो, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, उत्प्लावकता से क्या है, उत्प्लावकता से क्या समझते हैं आप, उत्प्लावकता क्या है वो आपको बताना है, ठीक है। तो जब किसी वस्तु को किसी तरल में डुबोया जाता है तो तरल उस वस्तु पर ऊपर की ओर एक बल लगता है जिसे उत्प्लावन बल कहते हैं। उत्प्लावन बल का परिणाम तरल के घनत्व पर निर्भर करता है, इस घटना को उत्प्लावकता कहते हैं, ठीक है। तो आप इतना लिख दोगे तो बहुत है, ठीक है। उत्प्लावकता क्या होता है कि जैसे कि कोई भी पानी, कोई भी तरल चीज़ में अगर हम कोई भी चीज़ को, वस्तु को डुबोते हैं तो वो ऊपर की तरफ धकेल देता है, यही जो बल लग रहा है ना, इसी को हम लोग उत्प्लावकता कहते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, हम लोग कुछ एक्स्ट्रा प्रैक्टिस क्वेश्चन भी कर लेते हैं ताकि आपका टेस्ट अच्छा जाए, ठीक है। देखिए जितना से जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा आपका टेस्ट जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, एक द्विबीजपत्री पौधा है, ठीक है। तो द्विबीजपत्री पौधा इसमें से कौन है, तो आपका धान है। क्या है, धान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, गुरुत्वाकर्षण बल का खोज किसने किया था? अभी हमने जस्ट बताया कि गुरुत्वाकर्षण बल का खोज कौन किया था, न्यूटन किए थे, ठीक है। और कब किए थे, तो सोलह सौ छियासी ईस्वी में, ठीक है। तो ये भी आप याद रखेंगे। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जंतु में विषैला उपांग पाए जाते हैं, तो ये बिच्छू में पाया जाता है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। किस जंतु में गिल पाए जाते हैं, ठीक है, तो किस जंतु में गिल पाया जाता है, तो आपको पता है बच्चों मछली में, मछली में क्या पाया जाता है, गिल पाया जाता है। आगे देखो पाइनस और साइकस है, ठीक है। तो पाइनस और साइकस क्या है बच्चों, तो ये एक जी, जी, जिम्नोस्पर्म है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखो मेंढक है, मेंढक क्या है, शीत रक्त, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। शीत रक्त उष्ण रक्त दोनों इनमें से कोई नहीं, तो शीत रक्त इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोटोजोआ किस प्रजाति के जीव है, ठीक है। तो प्रोटोजोआ जो है बच्चों ये किस प्रजाति के जीव है, तो ये आपको नीचे कमेंट करके मुझे बताना है, ठीक है, कि प्रोटोजोआ जो है वो किस प्रजाति के जीव है, ये आप नीचे हमें कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, नील हरित शैवाल है, ठीक है। तो नील हरित शैवाल जो है ना ये एक स्वपोषी है, ये अपना भोजन स्वयं बनाता है, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक जी का मान है, ठीक है। तो गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक जी का मान जो है ना 6.67 point six seven into दस का power minus eleven newton metre square per K G square, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, six point six seven into दस का power minus eleven Newton metre square पर केजी स्क्वायर, ठीक है। तो आप इस चीज़ को याद रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। यूकैरियोटिक बहुकोशिकीय और विषमपोषी जीवन को किस जगत में रखा गया है, ठीक है। तो इसे किस किस में रखा गया है बच्चों, तो ये रखा गया है फंजाई में, ठीक है। ये जो विषमपोषी जो है ना, यूकैरियोटिक बहुकोशिकीय विषमपोषी, ये फंजाई में रखा गया है। आगे देखते हैं पक्षी के हृदय की कोष्ठों की संख्या कितनी है, तो पक्षी के हृदय के कोष्ठों की संख्या कितना है बच्चों, तो ये है चार, ठीक है। ये कितना है, चार, ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, लास्ट सवाल जो है, किस जंतु में गिल पाए जाते हैं, ऊपर भी हम सवाल करवा दिए हैं, ठीक है। तो इसको भी आप हमें नीचे कमेंट करके बताएंगे, ठीक है, कि किस वस्तु में गिल पाए जाते हैं, ठीक है। हम दो सवाल इसमें कमेंट करने के लिए बताएं, तो आप ज़रूर से ज़रूर कमेंट करना, ठीक है। और उम्मीद करते हैं कि आप सारा सेट को ज़रूर से ज़रूर देखे होंगे, ठीक है। ये आपका सेट 4 था बच्चों, ठीक है। और इसके बाद भी आप लोग का जो टेस्ट होगा, ठीक है, ये आप लोग का लास्ट सेट है आपके टेस्ट के लिए, ठीक है। जो आपका कल टेस्ट होने वाला है उसका लास्ट सेट है, ठीक है। और इसके बाद आप लोग को आंसर की बहुत जल्द आप लोग को आंसर की भी अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है। जैसे ही हमारे पास क्वेश्चन आता है, ठीक है, तो उसका मैं उत्तर मिला करके और आप लोग को आंसर की प्रोवाइड करवा दूंगा। उसके बाद आप लोग मिला लेना कि आप लोग कितने उत्तर सही किए हो, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं, और हमसे जुड़ने के लिए बच्चों आप हमारे Instagram, Telegram, WhatsApp group, WhatsApp channel चारों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वहां से आप हमसे ऐड हो सकते हैं और बेझिझक कोई भी सवाल कर सकते हैं, ठीक है। और इसी तरीके से आप लोग को अगला जो टेस्ट होगा उसका भी तैयारी करवाया जाएगा मेरे बच्चों, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे, ठीक है, और बेल आइकन बटन को ज़रूर से ज़रूर दबा लेंगे, ठीक है। और आप लोग को फाइनल बोर्ड की भी तैयारी स्टार्ट हो गया है, ठीक है। आप वीडियो को देख लेंगे, एक वीडियो अपलोड हो चुका है क्लास नाइन्थ का, ठीक है, अपलोड की हुआ है तो देख लेंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू सो मच.